नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का My Engineering Support के एक और इम्पोर्टेंट वीडियो लेक्चर में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कस करने वाला हूं कि अगर हमारी वॉल जिसे हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं वह बेंड हो जाए, मीन्स मुड़ जाए, तो इसे ठीक कैसे किया जाता है, या ऐसे कह सकते हैं कि इसे कैसे 90 डिग्री एंगल पर लाया जाए। क्योंकि बहुत सी बार यह इंटरव्यू में भी अक्सर पूछा जाता है कि अगर आप एक Construction करवा रहे हैं और आपकी वॉल बेंड हो जाती है या स्ट्रेट 90 डिग्री एंगल पर नहीं है, मीन्स आपकी वॉल में गुनिया प्रॉब्लम है, तो आप इसे कैसे करेक्ट करेंगे ताकि Walls कॉर्नर 90 डिग्री एंगल पर आ जाएं बिना किसी भी टूल या इंस्ट्रूमेंट के। हाँ, आपके पास सिर्फ मेजरिंग टेप है। तो फ्रेंड्स आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपनी Walls की गुनिया बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप इस वीडियो का एक भी स्टेप स्किप न करें अगर आप सीखना चाहते हैं तो। और वीडियो देखने के बाद अगर अच्छी लगे तो इसे Like और शेयर करना न भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स बेसिकली गुनिया चेक करने के लिए हम 3 4 5 मेथड का यूज़ करते हैं। अब यह 3 4 5 मेथड क्या होता है, तो don't worry, मैं अभी ये भी क्लियर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो 3 4 5 मेथड के लिए you must be a measuring tape. आपके पास एक मेजरिंग टेप होना चाहिए क्योंकि मेजरिंग टेप की मदद से हम वॉल की गुनिया चेक करेंगे। चलिए इसे एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं कि मान लो आपकी एक वॉल है ए टू बी और आपकी सेकंड वॉल है ए टू सी, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। आप माउस कर्सर पर फोकस करें। ओके फ्रेंड्स, अब अगर आप इन्हें ऐसे ही देखें तो हो सकता है कि ये दोनों वॉल आपको सीधी दिखाई दे, पर हमें कैसे श्योर होगा कि ये सही है और 90 डिग्री एंगल बना रही है? तो यह सिर्फ गुनिया मेजरमेंट से ही पता चल सकता है। तो आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आप किसी भी एक दीवार पर एक 3 फीट नाप कर एक निशान लगा लें। मान लो इस दीवार पर ये ए बी पर हमने 3 फीट पर मार्क लगा दिया और उसे नाम दे देता हूं मैं डी। अब दूसरी वॉल ए टू सी पर आपको एक और मार्क लगाना है 4 फीट पर और इसे हम नाम दे देते हैं ई। अब आपका ए डी है 3 फीट और ए ई है 4 फीट। ओके फ्रेंड्स, अब आपको करना क्या है, जो आपकी लेंथ है डी टू ई वह मेजर करनी है। यह लेंथ आपकी 5 फीट होनी चाहिए। अगर यह लेंथ आपकी डी टू ई 5 फीट आती है तो it means आपकी दोनों दीवारें गुनिया में हैं और एक 90 डिग्री का एंगल बना रही हैं। पर अगर आपकी ये लेंथ डी टू ई 5 फीट नहीं है, it means आपकी दीवारें गुनिया में नहीं है, फिर इसे ठीक करने की जरूरत है। तो अब इसे ठीक कैसे किया जाए, तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं कि सपोज मेरी ये डी टू ई जो लेंथ है वह आई 5 फुट 4 इंच, मीन्स आपकी एक वॉल 4 इंच आउट है।
तो एक वॉल को आप सही मानकर या इसे मान लो, इसे दूसरी वॉल को 4 इंच अंदर लेना होगा। मान लो हम ए टू सी वॉल को 4 इंच अंदर की ओर ले लेते हैं और चेक करते हैं, तो आपके सभी dimensions A to D 3 feet, A to E 4 feet और डी टू ई 5 फीट आती हैं। इट मीन्स आपकी वॉल सही गुनिया में आ गई है। ओके फ्रेंड्स, तो बस यही इजी सा मेथड होता है वॉल की गुनिया चेक करके उन्हें ठीक करने का। कि एज पर माई सजेशन आप इसे प्रैक्टिकल साइट पर करके प्रैक्टिस करें। तो I hope friend this video will be very useful for all of you. If you seems this video is informative, then don't forget to like and share this video. Also subscribe our channel to get notifications of our latest upcoming videos. So we'll meet soon with a very important topic in next video lecture. Till that time, goodbye and take care.